सबसे पहले तो जाके इसको चेक करेंगे कि हमारा पहलो प्रजेक्शन में तू नहीं है तो फर्स्ट मेक इट परस्पेक्टिव ओके एंड देन जूम आउट क्या करेंगे हम लोग जूम आउट कहा से होता है इसके बाद हम लोग क्या करते हैं क्लिक करते हैं जूम पर 35 है तो शिफ्ट को हमें पहले पोल्ड करके इसको ऐसे ड्रैग करना है तो लगबग 55 मैंने ले लिया अब मुझे इस पर जाना है पोडिशन केमरे पे और यहां क्लिक क्लिक डेट आगे यह डेट किसकी वज़से है जूम की हुज़से अगर मैंने जूम और ज्यादा करना है और ज्यादा कर सकते हैं लेकि उससे पहले हमें एक एड शीन करना एक एड शीन करने यहां राइट बटन करके हमें update कर लेने क्योंकि अगर हमने कुछ भी किया ना ऐसे और यहां क्लिक करेंगे तो वह हमारा camera set है आ जाएगा एक और हम scene create कर लेते हैं add करके उसके बाद हम क्या करेंगे कि फिर से जाएंगे हम यहां पे जूम पे जूम पे जाने के बाद शिफ्ट दवाएंगे इस बारी मैं इसको कर देता हूं 75 के आसपास है अब देख सकते हैं 75 के आसपास है कैमरा लिया फिर से फिक्स किया अब देखिए डेफ्थ को ज्यादा आ रही है और यह वाले जो चीज होती है लुक अराउंड इससे ह अगले वाले में मुझे क्या करना है लेना है लेने के लिए हम सबसे पहले क्या करेंगे जूम पे जाएंगे शिफ्ट होल करके इसको हम अब लेके आएंगे के लग बग थर्टिफाइब यह तीस के आसपास तीस के आसपास लाहने के बाद हमने एक कैमरा लिया पजिशन किय ये डेखे ली संसाओ प्रक जांड दिखा रहा है इसको भी हम अपडेट कर लेंगे अब आप देख सकते हैं ये देख short close-up and this is kind of mid-shot. तो short वही लेना है जिससे कि ज्यादा ज्यादा चीज़े रिवील हो और बहुत awkward ना लगे जैसे कि यह awkward लगेगा लेकिन कभी-कभी हमें ऐसे needed गोरता है यह बॉल इतनी ज्यादा लंबी दिखे कि जितनी है यह नहीं तो it should be very close to how we see the world as humans how we see the world in the very same way we try to set our camera so this is how we save the camera how we put the camera with the help of zoom and position camera if you know this then things are done